जहें दोस्तों मैं अब दुस्ताबद वालत करता हूँ आपको आपने यूट्यूब चैनल क्लासों मेरिया पर तो दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो क्लास 12 के मैक्रो इत्मामिक्स का फर्स चेप्टर है जिसका नाम है सर्कुलर फ्लोफ इंकम जो आपके सी के सी के पेपर में 3-4 मार्च में जरूर पूछा जाएगा यह टॉपिक आपका 3-4 मार्च कवर करता है तो दोस्तों इस वीडियो को आज तक जरूर देगे और पसंद आए तो चैनल को सब्स्ट्राइब जरूर करें जरूर फ्लोफ इंकम क्या होता है इकनोमी में हम चीदों को जनरेट कर लें चीदों को जनरेट कैसे करते हैं हमने को ए प्रोड़क्त बनाया ऑर प्रोड़क्त को जब आप बाहर सेल करोगे आपके पास किया आएगी इंकम आएगी सबसे पहले economy में क्या होता है, income generate हो दिये, जब आपने income generate कर दी तो इस income को generate करने के बार आपको क्या करना हुआ, जो income है उसको आपको distribute करना है जो factor of production उसमें using हो दी तो पहले हैँ, generation of income और दूसरा, its distribution among factor of production. जब आपने इसको distribute कर दिया, तो distribute करने के बाद, जिनकी लोगों के पास income आई, वो इसको क्या करेंगे? करेंगे, इस फॉर्म में, in the form of consumption expenditure, तो दोस्तो, इंकम की definition क्या हो गई? जिनकी, it refers to societal of generation of income, जाई दोस्तो, it refers to societal of generation of income, income generate होई, its distribution among factor of production, उसको distribute कर दिया गया, और finally, dispose, dispose का बतल खट्स करना या हटाना, उसको हटा दिया गया, in the form of consumption expenditure, by our firm, अब दोस्तो, यहां में, underlined लिया, factor of production, तो factor of production क्या होता है, कुछ-कुछ चीज़े किशक्षियल होती है, हमें चीज़े produce करने के, उन दियों को बोलाता है factor of production, इकदावी में, यह factor of production होता है, अब चार होता है, ओन बदोसे, एक होता land, कुछ ना होता labor, इस होता capital, वच होता है enterprise, जब भी आप कोई चीज पोई य या कोई चीज अगर आपको बनाता है, तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए, तो यह जगए चाहिए जहां प्या चीजों को बनाता है, आप किसी से दे लेलो, उसके बाद जब आपने लेंड का इत्रसाम कर लिया, लेंड लेने के बाद आपको क्या चाहिए, वहां पे काम करन चाहिए दोस्तों काम करने वाले लोग उनको क्या कहेंगे लेबर अच्छा जब आपने लेबर ले लिया फिर आपको बहुता सामान चाहिए रामेटरियन चाहिए लेबर को देने के पैसे चाहिए उन पैसों को क्या कहा जाता है लेबर को देना होगा अगर आपको लेबर काम करें उन लेबर को क्या देना होगा आपको वेजिस देना होगा और जो Capital आपके लगाया है उसके पथले में आपको क्या चाहिए आपको चाहिए इंडरेस्ट और जो Companies आपको लोगे वेजिए किसलिये कर रहा है वेजिस लोगों को इंडरिफ लिए कर रहा है अगर को profit हो से को तो दोस्तों सर्प्रफ्रोस इंपम के तीन फेज़े दोते हैं अच्छा ये किसी को नहीं पता कि इसमें पैला फेज कोन सा होता है कि नहां से स्टार्ट हुआ या नहां से अतम हुआ लेकिन हम ये मान के चलते हैं एकनौमी में कि पैसे तो तब ही आएगे जब हमने जील को प पैसे आज़े उसको बोला जाता है जनरेशन अफिर्पं क्या आता है जोस्तों जैसे इंकम जनरेट होई तो जो ओनर होगा या जो मालिक होगा वो क्या रहा उस पैसे को रिस्टिब्यूट करेगा इतने भी उसके यहां वर्गर्ड काम कर देड़ोंगे वो उनको रिस्टि दिफिया जाएगा वैजिस वैजिस लोगों और जब इको डिस्टिब्यूट कर दिया जाएगा तो फिल लोगों की कुछ नीड होती है कुछ नीड होती है कुछ वांस होती है तो उन डिजार या नीड को फिल करने के यह लोग की अगर्टन को कर्ट्स करते है इं लोग की अब दोस्तों इस चेप्र में अब दोस्तों इस चेप्र में अब दोस्तों आजाता है इनको समझने के लिए एक एकजांपल के तुर समझते हैं सबस्करों आपके छट्पे उपर टर्की रखी हुए शाम को पांच बज़े पानी आना शुरू हुआ और पांच बज़े आपसे क्या किया टर्की में पानी बढ़ना शुरू किया पांच बज़े से लेके 6 बज़े तक टर्की में आपने पानी बढ़ना और 6 बज़े टर्की फुल होगी तो आपका टैरिक ना शुरू उपर हो 6 बज़े फुल होगया अब दोस्तों 5-6 बज़े तक बज़े फुल करना था उसको बोला जाता है फ्लो इसको हम पीरियोड ऑफ स्काइम में मेंजर करते हैं कैसे मेंजर करते हैं दोस्तों पीरियोड टाइम है और हम क्या कहेंगे कि 6 बज़े हमारी तंकी फुल होगयी तो एक पर्टिबर पॉइंट ऑस टाइम है ऐसे वयरियाबल जिसको आप पॉइंट ऑस टाइम में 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 जाता है फ्लो इसको बोला जाता है फ्लो दुस्ता इसका दूशना डिसना जो है इसमें इसमें time dimension नियोता, क्योँ? एक particular course of time क्यों होता है No many time dimension होता है क्यों होता है? क्यूकि इसको measure करते है over a period of time जीसा, ये क्ष्ट्ट्टिक concept है static का मतलब येख unchangeable concept है पर पर्टिकलlle point of time रोतने था तो था, इसमें all change is going हो लेकिन, flow layer वो इन dynamic concept है, dynamic concept का मनदब, which can be changeable, जब्च को चेंजी कर सकते हैं, पाँ से शाय के वीच में, पहले तंगी आधी भढ़ी होगी, फिर कुली भढ़ी होगी, और छ्या में लास्ट में अधी तंगी तंगी, फुल होगी. ऐसे से इसामपल दिए दोस्तों इंडिया की पोपुलेशन इंडिया की पीज़ी निंडिया की पॉपुलेशन तिक नहीं थी हुआ एक इस्टाटिक कॉंसेट है यह एक पॉइंट पॉइंट और पुचड रहा है यही अदर प्रफ्षिदो की बात परूँ Number of birth during 2019 and 2020 2020 से लेके 2020 तर जतने भी बड़ रह बच्छे पैदा हुए वह वहाना कौंसा कॉंसेट होगा? लोगों कॉंसेट होगा क्यों होगा? तोछी इसमें एक साल में जतने बच्छे पैदा हुए उसको मेजर किया जा रहा है वो हमाने stop का concept है, क्यों stop का concept? क्यों ही particular point of time में measure किया जागा है कुछी तरिके से number of car purchase during 16-17, रोजार फोला और 17 के time में जो car आपने purchase किया है तो वो हमाने कॉंसर कॉंसर नो जाएगा? flow का concept हो जाएगा तो दोस्तों stop का flow क्या है? जिसको आप particular point of time में measure करते हो, particular point of time और flow क्या है? जिसको आप period of time एक particular period ये बहीने का हो सकता है, enough day का हो सकता है, एक सान दो का हो सकता है, ये अच्छा है महीने का हो सकता है तो उसको बगा लाता है, लोग को एक बार, household है, services दी, firm को और एक बार, firm ने दूर सर्विसिस दी, इसको household को तो धेड़ा आपने दोस्तों, household और firm जोनों ही तुछने पर fully dependent है अगर ये बनाएंगे रहें तो ये खाएंगे क्या? अगर ये खाएंगे रहें तो ये बनाएंगे क्या? दोस्तों, अब हम देखेंगे कि circular law of income इस तरिके से काम करता है हम ये मान के चल रहे हैं कि ये two sector ही गौमी है, रैसे एक गौमी में चार sector होते हैं एक होता household, इसको हम consumer sector दी बोलते हैं, दूसरा होता है firm, जिसको हम producer sector दी बोलते हैं तीसरा होता है government, ये government आपने कुछ खर्चे करते हैं, उसको भी income होती है और चौता जो होता, जो होता foreign sector, कि हम बार भी समान घेचते हैं और बार समान मंगाते हैं, यानि हम import export करते हैं तो हम ये मान के चल दाएं कि इस economy में दो ही sector है, कौन कौन से दो ही sector है? आउसोल्ड और firm, वैसे चार sector वाले भी होता है, लेकि वह आपको higher level पर पढ़ना है यानि higher classes पर, जब आप first year या second year में पहुँच जाओने तब आपको पढ़ने, तब आपको पर दो ही sector के बाद पढ़ने आपको, आउसोल्ड और firm अब देगे दोस्तो, firm जो है, जिसको चीज़े produce करनी है, वो क्या करता है? आउसोल्ड सेंटर से, आउसोल्ड सेंटर से क्या करता है, चीज़े लेता है वोगोंती चीज़े मैंने आपको पिछे बता आता, factor of production यानि कि land, labor, capital and enterprise जब यह चारा चीज़े इससे लेता है, इसको बोला जाता है, capture services क्या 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 दोस्तों, आउसोल्ड ने, सबसे पहले हाउसोल्ड ने, land, labor, capital and enterprise इसमें, firm ने आउसोल्ड से लिया, इसमें लिया, पहरी चीज़ें produce कर सके अब आउसोल्ड वाजे बेव बुफ्त है, उन्हों में कोई सामानग दिया कि उसके मतले में वो उसको चार्ज करेंगे, चार्ज चार्ज करेंगे, firm जो है उसके बसरिम में land के बसरिम में, land के बसरिम में, labor के बसरिम में बेचेस, capital के में, interest और एंटरप्रेर्णर के बदल में प्रॉसम देगी जिसको आ जाता है वेक्टर पेमेंट इसको सर्विसस दी फॉम्टो और फॉम्टो इसके बदल में पेमेंट के आप हाउसोल यानि हम लोग जिसके पास पेमेंट आया उसकी कुछ नीड होती है के बदल में एक्टर वन से पास मेंता उसकर फीड हृत और होति है उसको नीड को फ्ल्क एक्स्णर के लिए या करना होता है उसको बोला जाता है कशब्समशन एक्सपेटीचर ऐसा धर्चा ज़ो आप अपने आब पर्सेजिपाइल करने के लिए आपने नीड को सैकिस्पाइ करने के लिए पर्जिन करता है हो इसको बोला जाता है कि अपने देखा कि इस तरीके से एक वार हाउसोल्ड फॉर्म को सर्मिसेज दे रही थी और एक वार फॉर्म हाउसोल्ड को पैसे दे रही थी फॉर्म फॉर्म के पीच में कैसा ठ्राजक्शन हो सिर्फ बूसें सर्विसेज का ठ्राजक्शन हो आउसोल्ड ने फॉर्म को फैटर सर्विसें थी और इसा होता है तो जब household और form में। सिरफ भूटो टा ट्रास्जेक्शन होगो जो उसको बोला जाता है यहसे दे रहें को यानि कि household और form के बीच में ग्टोट होगो किसक्त होगा आपा मनी का वपा वा आउसोल्ड i ॉष्टेश्भा करने के विए इसको की स्टेश्फाय करने लिए छो पैसे चंज करती है उसको का रहा है फार्म को दे जाया है विए उसके बज़ए में उसको फैक्टर प्पेमिन्ट को उसने फैक्टर दोस्तों आपता ये चैप्टर कंप्रीट हो गया उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा चैनल को प्रीज सब्सक्राइब ज़नूर करे और हाँ